हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। आज हम देखने वाले हैं bankingexam के लिए bankingawareness और current affairs कहां से पढ़ें और कितने मंथ का पढ़ें। वीडियो शुरू करने से पहले अभी तक आप लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। और आपके द्वारा पूछे गए सवाल जो आपने टेलीग्राम पे पूछे थे कि current affairs कहाँ से पढ़ें और bankingawareness bankingexam के लिए कहाँ से पढ़ें, तो इसमें से आपके कुछ क्वेश्चन मैंने लिए हैं आज, जिसमें से कुछ क्वेश्चन हैं, सर bankingawareness कहाँ से पढ़ें और कौन से टीचर को फॉलो करें। सेकंड क्वेश्चन पूछा था आप लोगों ने कितने मंथ का current affairs हमें करना चाहिए, नोट्स कैसे बनाएं और एग्जाम के किस टॉपिक से ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं और लास्ट ईयर के क्वेश्चन कहाँ से पढ़ें। मैं आज इन 1 बाई 1 इन क्वेश्चनों का जवाब देने वाला हूँ। अगर इसके अलावा भी आपका कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, मैं उनका भी क्लियर करने की कोशिश करूँगा। और पहला क्वेश्चन है, सर bankingawareness कहाँ से पढ़ें और कैसे पढ़ें और टीच-, कौन से टीचर को फॉलो करें। तो मैं आज टॉप 5 टीचर लेके आया हूँ, जिसमें से Ashish Gautam sir, Kapil Khetpal sir, Kush Pandey sir और अभिजीत सर और डॉक्टर गौरव गर्ग सर है। आपको ये सभी टीचर यूट्यूब पर और अनअकैडमी पर मिल जाएंगे और इन सभी का अलग-अलग प्लेटफॉर्म पे पढ़ाते हैं। ये आशीष गौतम सर जैसे, अ, अड्डा पे पढ़ाते हैं, Kush Pandey sir exam centre पे पढ़ाते हैं, अभिजीत सर बैंक लैडर पे पढ़ाते हैं और ये तो गौ-, doctor Gaurav sir study I Q पे पढ़ाते हैं, आप सभी को मालूम होगा। और इनकी डेली सुबह 6 बजे या फिर 7 बजे डेली current affairs की क्लासेज आती है, आप उनको फॉलो कर सकते हो। और नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था कितने मंथ का हमें current affairs पढ़ना चाहिए। तो मैं मेरे हिसाब से bankingexam के अंदर कम से कम 6 महीने का आपको current affairs पढ़ना चाहिए। और नेक्स्ट क्वेश्चन था आपने पूछा था नोट्स कैसे बनाएं। नोट्स बनाने के लिए मैं आपको बोलूँगा कि अगर आप इनमें से किसी दो टीचर को फॉलो करते हो तो आप इनको डे बाय डे किसी भी एक टीचर को फॉलो कीजिए और रिवीजन करने के लिए आप दूसरे टीचर को फॉलो कीजिए। एक टीचर आपको एक कंटिन्यू के अंदर आपको पूरे मंथ फॉलो करना होगा और दूसरे टीचर को आपको इसलिए फॉलो करना होगा ताकि उनसे आप, अ, रिवीजन कर सकें, ताकि कोई चीज़ अगर किसी एक टीचर के द्वारा, अ, स्किप हो गई है तो आप दूसरे टीचर के द्वारा उनको कवर कर सके, ताकि आपका एक, अ, current affairs पूरे तरीके से आपका एक कवर हो जाए। इसके लिए, अ, कुछ पीडीएफ भी आती है, जैसे अफेयर क्लाउड की पीडीएफ आती है, अड्डा की द हिंदू के रिव्यू के नाम से पीडीएफ आती है और हॉलीवुड की बोल्ट के नाम से आती है। इनकी डे बाय डे भी पीडीएफ आती है, आप उनको भी फॉलो कर सकते हो और इनके क्वेश्चन आंसर भी डे बाय डे आते हैं और इनका एक, अ, मंथली पैकेज के रूप में, पन-, मंथली एक रिव्यू के रूप में इनका एक पीडीएफ भी आता है, जैसे अफेयर क्लाउड का पॉकेट के नाम से आता है, इनका द हिंदू के रिव्यू के नाम से आता है और, अ, हॉलीवुड का बोल्ट के नाम से आता है। आप उनके पीडीएफ को भी एक रिवीजन के रूप में उनको देख सकते हो। आप किसी भी टीचर को फॉलो कीजिए, डे बाय डे उनकी क्लासें लीजिए और बाद में मंथली के लिए आप किसी दूसरी प्लेटफॉर्म जैसे अफेयर क्लाउड हुआ या किसी कोई टीचर दूसरे टीचर की मंथली क्लास हुई, उनको फॉलो कर सकते हो ताकि आपका साथ में रिवीजन भी हो सके और, अ, आपका एक स्टैटिक और करंट और bankingawareness तीनों चीज़ एक साथ क्लियर भी हो सके। नेक्स्ट क्वेश्चन था कि एग्ज़ाम में किस टॉपिक से ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो मैंने पीछे रिव्यू करके जो 2019, 20 या फिर 18 के अंदर जो क्वेश्चन पूछे थे उनके हिसाब से मैंने रिव्यू किया तो देखा कि ये लाइन वाइज मैंने इनका वेटेज लगाया है कि इन क्वेश्चन इस टॉपिक से ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं एग्ज़ाम के अंदर। जैसे आपको मंथली अगर आप इनका रिवीजन करोगे कि आप एक कॉपी लगा लीजिए, उसके अंदर एक इंडेक्स बना लीजिए कि इंडिया में फ़र्स्ट क्या हो रहा है, फ़र्स्ट चीज़ क्या बनाई जा रही है, फ़र्स्ट क्या हो रहा है, फ़र्स्ट कौन सा पार्क बनाया जा रहा है, फ़र्स्ट कौन सा स्टेडियम बना है वर्ल्ड के अंदर, और फर्स्ट क्या हुई है। कुछ भी चीज़ अगर इंडिया के अंदर पहली बार हो रही है या फिर किसी स्टेट के अंदर पहली बार हो रही है तो आपको ज़रूर उनको एक अलग जगह नोटिस कर लेना चाहिए ताकि आप जब भी रिवीजन करो तो एक साथ उनका रिवीजन हो सके। कौन सा न्यूज़ इन बैंक, इसका मतलब है कि कौन सा बैंक न्यूज़ के अंदर रहा है इन सिक्स मंथ के अंदर, कि कौन से बैंक ने कौन सी ऐप इशू की है, कौन सी चीज़ के साथ टाई अप किया है, कौन सी चीज़ नई लेके आ रहा है कौन बैंक, वो चीज़ आपको पता होनी चाहिए। bankingawareness एक स्टेटिक bankingawareness होता है, वो आप किसी भी टीचर को फॉलो करोगे तो वो आपको bankingawareness भी पूरा स्टेटिक बढ़ा देंगे। स्पोर्ट्स से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। पर्सन इन न्यूज़, कौन सा पर्सन न्यूज़ में रहा है कि इस पर्सन ने पहली बार ये चीज़ की है, इस पर्सन ने पहली बार गोल्ड जीता है, इस पर्सन ने पहली बार एशियन ओपन गेम जीता है, इसने पहली बार कुश्ती का गेम जीता है, गोल्ड लाया है। कोई भी पर्सन अगर न्यूज़ में रहता है, ये इस देश का प्रधानमंत्री बना है पहली बार, प्राइज रहता है। सबमिट से क्वेश्चन आते हैं, थीम से क्वेश्चन आते हैं। आप इनको एक इंडेक्स बना लीजिए और एक लाइन वाइज सिक्स मंथ का फर्स्ट न्यूज़ सिक्स मंथ के अंदर कौन सी रही है, कौन सा बैंक छः महीने में न्यूज़ में रहा है, कौन सी स्पोर्ट्स इवेंट होने वाली है और कौन सी इवेंट हो चुकी है उनके बारे में, हेडक्वार्टर, बुक, डे, फेस्टिवल, कौन सी agreement, staticgk, staticgk में जैसे नेशनल पार्क हुए, कौन से पोर्ट हुए, रिवर हुई, ये आपको करेंसी हुई, ये सब स्टैटिक के अंदर आते हैं। और टॉप नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज़ें भी आपको देखनी पड़ेगी। इनसे क्वेश्चन तो कम आते हैं लेकिन एक दो क्वेश्चन कभी बार आ जाते हैं। और कुछ क्वेश्चन जैसे फिफ्थ क्वेश्चन था आपका, लास्ट ईयर की क्वेश्चन कहाँ से पढ़ें। लास्ट ईयर के लिए आपको यूट्यूब पर काफ़ी क्लासें मिल जाएगी कि अपकमिंग रिव्यू आप देखोगे तो 2020 के रिव्यू देखोगे तो आप यूट्यूब पे डालोगे तो आपको उनकी टॉप 40 क्वेश्चन, टॉप 50 क्वेश्चन ये आपको वीडियो मिल जाएगी किसी भी टीचर की। और अगर आपको नहीं मिलती है तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हो, मैं इनका पीडीएफ या फिर वीडियो आपको प्रोवाइड करवा दूंगा। और इसमें कुछ बच्चों के एक एक्स्ट्रा डाउट था कि सर आप ये बता सकते हो क्या कि इसमें से आशीष गौतम सर या फिर Kapil Kaital sir, Kush Pandey sir, Abhijit sir, इनमें से किस टीचर से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन इस बार 2020 के अंदर एग्ज़ाम में पूछे जा रहे हैं। कि भाई मैं ये बता दूं, सारे टीचर अपने आप में सबसे बेस्ट तरीके से पढ़ाते हैं।
मेरे तरीके से आप पढ़ोगे, अगर किसी दो टीचर को आप फॉलो कीजिए, आपके डेफिनेटली सारा करंट अफेयर स्टैटिक क्लियर हो जाएगा। और ये टीचर अपने आप से कोई भी स्टैटिक या फिर करंट जीके नहीं बनाते हैं कि इनके, इनका बनाया हुआ ही स्टैटिक या करंट आपके एग्जाम में पूछा जाएगा, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं होता है। जो स्टैटिक या करंट जीके होता है वही सभी के लिए सेम होता है और सभी एग्जाम में पूछा जाता है। इसमें ऐसे कोई टीचर नहीं है कि कौन सी टीचर से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे गए हैं पढ़ाए हुए में से, ऐसा कुछ भी नहीं होता है। आप किसी भी दो टीचर को लीजिए, सब अपने आप में बेस्ट होते हैं और डेफिनेटली वो सारा कवर कराने की ही कोशिश करते हैं current affairs. और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो या फिर बेनिफिशियली रही हो आपके लिए, तो आप चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को शेयर ज़रूर करें। Thank you very much.